नमस्कार, हमारे साप्ताहिक कार्यक्रम समाचार दर्शन में आपका स्वागत है। मैं हूँ राशिद अहमद खान। आज के इस अंक में सुनेंगे विभिन्न जिलों की गतिविधियों पर विशेष रिपोर्ट। शुरुआत करते हैं इस अंक की। सबसे पहले बात जबलपुर की। जिले में उत्पादित मटर अपनी खास मिठास और स्वाद के चलते देश ही नहीं विदेशों तक अपनी अलग पहचान बना चुका है। लोगों की पहली पसंद बने इस मटर की ब्रांडिंग के लिए जिला प्रशासन अनेक सार्थक पहल कर रहा है, जिसके तहत जबलपुर में मटर फेस्टिवल का छह दिवसीय आयोजन अगले महीने दिसंबर में होगा। इसके पहले यहाँ मटर व्यंजनों की प्रतियोगिता होगी, जिसमें सभी लोग और प्रतिष्ठान हिस्सा ले सकेंगे। और ब्यौरा दे रही हैं हमारी जबलपुर संवाददाता सुरभि तिवारी।
जबलपुर के इस खास मटर की ख्याति और विशिष्ट पहचान अब देश से लेकर विदेशों तक में बन चुकी है। यही वजह है कि मटर की ब्रांडिंग और मार्केटिंग के लिए जबलपुरी मटर का लोगो भी अलग पहचान के लिए तैयार किया गया है। इसकी पैकेजिंग में यह लोगो होगा। जबलपुर कलेक्टर कर्मवीर शर्मा ने बताया कि मटर फेस्टिवल के अलावा इसी माह नवंबर के आखिरी सप्ताह से मटर के व्यंजनों के लिए ओपन प्रतियोगिताएँ भी आयोजित की जाएँगी। फेस्टिवल में सभी होटल, रेस्टोरेंट, ढाबे, चौपाटी और खानपान की दुकानों में मटर से बने व्यंजन परोसे जाएँगे। खास बात यह है कि इस ओपन प्रतियोगिता में महिला, पुरुष सभी भाग ले सकेंगे। इतना ही नहीं, प्रतियोगिता के विजेताओं को पुरस्कृत भी किया जाएगा।
देखिए जबलपुर का मटर फेमस है। यहाँ तीस हजार हेक्टेयर में मटर होती है और इस मटर की क्वालिटी भी अच्छी है। इस मटर को हम लोग न केवल जिले में, प्रदेश में, देश में, बल्कि विदेशों में भी हम लोग इसका निर्यात करने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं। उस तत्वावधान के तहत जिले के जितने भी मटर के व्यवसायी हैं, जिले जितने के उत्पादक हैं, उन सभी लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लाए हैं। इसकी ब्रांडिंग करने के लिए हम लोगों ने एक इसका लोगो भी तैयार किया है, जो कि जबलपुरी मटर मटर के रूप में फेमस है। और ये जितने भी यहाँ से निर्यात होगा जबलपुर जिले से, वो सभी में इस लोगो का उपयोग किया जाएगा, चाहे वो विदेशों में ही क्यों ना हो। इसके साथ साथ में अभी हमारी इसी महीने में एक नवंबर को हम लोगों ने प्रयास करके हमारे जो यहाँ के जो फैक्ट्री वाले लोग हैं या जो हमारे व्यापारी हैं, उन लोगों का विदेशों से भी टाई अप करवाया है। अभी सऊदी अरब में, सिंगापुर और जापान में भी जो है मटर जाना शुरू हो गया है।
तो ये एक प्रकार से एक ब्रांडिंग, इसकी ग्लोबल ब्रांडिंग एक तरह से हो गई और इस चीज़ को और ज़्यादा प्रचार प्रसार करने के लिए हम लोग निकट भविष्य में व्या, व्यापारी एसोसिएशन और होटल एसोसिएशन के साथ मिलकर मटर महोत्सव का आयोजन भी हम आगे करेंगे।
बहरहाल जबलपुर के मटर की ब्रांडिंग और मार्केटिंग के लिए नियमित रूप से अनेक गतिविधियाँ शुरू भी कर दी गई हैं, जिनमें जिला प्रशासन के अनुरोध पर मटर की ब्रांडिंग के लिए वैवाहिक और सामाजिक समारोहों में भी मटर से बने कम से कम दो व्यंजन कैटरर्स परोस रहे हैं। और तो और समारोहों में जबलपुरी मटर का लोगो लगा कॉर्नर भी लगाया जा रहा है। गौरतलब है कि एक जिला एक उत्पादन योजना के तहत जबलपुर जिले के लिए मटर का चयन किया गया है। लिहाजा जबलपुरी मटर अब किसानों की आय का खास जरिया बन चुका है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए जबलपुर से मैं सुरभि तिवारी।
खंडवा जिले के आदर्श ग्राम चबुतरा के निवासियों को पिछले दिनों विकास की कई सौगातें मिली। पेश है संवाददाता हीरालाल लोंगरे की ये रिपोर्ट।
आदर्श ग्राम चबूतरा में मध्य प्रदेश राज्य वन विकास निगम के द्वारा निगमित सामाजिक दायित्व के कार्य के अंतर्गत सर्वांगीण विकास के तहत ग्रामीणों की आधारभूत समस्याओं एवं जरूरतों को पूर्ण करने के उद्देश्य से करीब बहत्तर लाख रुपए के विभिन्न कार्य करवाए गए, जिसमें एक सौ बहत्तर परिवार लाभान्वित हुए। इसके लिए प्रदेश के वन मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह द्वारा विगत दिनों ग्राम चबूतरा में सामग्री वितरण कार्यक्रम में हितग्राहियों को लाभान्वित किया गया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए वन मंत्री एवं वन विकास निगम के अध्यक्ष डॉक्टर कुंवर विजय शाह ने कहा कि ग्राम चबूतरा का कोई भी व्यक्ति बिना रोजगार के नहीं रहेगा। दसवीं पास बालक बालिकाओं को भोपाल ले जाकर तीन माह की ट्रेनिंग दी जाएगी, जिसमें motor binding, mobile, TV, laptop, motorcycle, car repairing आदि की निःशुल्क ट्रेनिंग दी जाएगी। इसमें बालक बालिकाओं के रहने एवं खाने की व्यवस्था रहेगी। मंत्री डॉक्टर शाह ने कहा कि ग्राम चबूतरा में साढ़े दस हार्स पावर की गेहूँ पिसाई मशीन लगाई जाएगी, जो कि सौर ऊर्जा सिस्टम से चलेगी, जिसमें सुबह आठ बजे से दस बजे तक पानी का वितरण किया जाएगा तथा दस बजे के बाद गेहूँ पिसाई का कार्य शुरू होगा, जिसमें प्रति किलो एक रुपए की दर से पिसाई की जाएगी। ग्राम चबूतरा में ही सभी घरों में निर्मित टॉयलेट के लिए तीन तीन सौ लीटर की पानी की टंकी दी जा रही है। साथ ही हरी सब्जियों के बीज भी वितरित किए गए, जो अपने बाड़े में लगाकर अपने परिवार के लिए सब्जी उगाएँगे। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए मैं खंडवा से हीरालाल लोंगरे।
झाबुआ जिले में राशन आपके ग्राम योजना के अंतर्गत तिहत्तर हजार से अधिक पात्र परिवारों को बत्तीस वाहनों के माध्यम से एक हजार छह सौ सड़सठ टन के लगभग राशन पहुँचाया जाएगा। पेश है हमारे संवाददाता हरीश यादव की ये रिपोर्ट।
क्रांतिवीर बिरसा मुंडा की जयंती पर भोपाल में 15 नवंबर सोमवार को आयोजित हुए जनजाति गौरव सम्मेलन में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने जनजातीय क्षेत्रों के लिए राशन आपके द्वार योजना को हरी झंडी दे दी है। इस जलसे के साथ ही बानवे प्रतिशत जनजातीय आबादी वाले झाबुआ जिले में इस योजना के संचालन को लेकर तैयार खाका तैयार हो चुका है। पूरे जिले के 420 गांवों को 32 सेक्टरों में बांट दिया गया है। हर गांव के दिन निर्धारित कर लिए गए हैं। तिहत्तर हजार से अधिक पात्र परिवारों को 32 वाहनों के माध्यम से एक सड़सठ टन के लगभग राशन पहुंचाया जाएगा। दो बड़े पहलू यह है कि घर बैठे पात्र परिवारों को राशन मिलेगा और 32 वाहन दौड़ेंगे तो 32 जनजाति समाज के युवाओं को रोजगार भी मिलेगा, क्योंकि शर्त यह है कि सभी वाहनों का संचालन करने वाले युवा जनजाति समाज के होना चाहिए और सरकार वाहन के लिए बैंकों से लोन भी दिलवाएगी। झाबुआ खाद्य विभाग द्वारा बैंकों के पास वाहनों के कोटेशन पहुँचा दिए गए हैं। राशन आपके द्वार योजना के अंतर्गत जिले में क्या-क्या तैयारी कर ली गई है, यह बता रहे हैं जिला खाद्य अधिकारी मुकुल त्यागी।
झाबुआ ज़िले के लिए तो बहुत उपयोगी योजना है, पहली चीज़। दूसरा ये है कि इसमें रोज़गार भी लोगों को मिलेगा और इसके लिए शासन ने जो समय सीमाएँ तय की थी उस समय सीमा में हमने आवेदन प्राप्त कर लिए। हमारी सारी जो खाद्य विभाग की टीम है उसने पूरी एक्सरसाइज करके सेक्टर बना लिए। बत्तीस सेक्टर झाबुआ ज़िले में बने हैं और उसमें हमने 420 गाँव गाँवों को कवर किया है और प्रत्येक ग्राम के हमने दिन निर्धारित किए हैं। तो अभी हमने ग्राउंड लेवल पर बड़ी अच्छी तैयारी कर ली है। इसमें जो अर्हताएँ हैं, जो उन्होंने बताया, जो शासन ने अर्हताएँ तय की गई थी कि भाई कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, तो बाकायदा हमने उसकी विज्ञप्ति निकाल के आवेदन भी प्राप्त कर लिए हैं।
राशन आपके द्वार योजना का औपचारिक ऐलान पिछले माह 5 अक्टूबर को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने झाबुआ के मंच से कर दिया था। इसीलिए जिले में उक्त योजना के संचालन को लेकर समय से पहले तैयारी शुरू कर दी गई। प्रादेशिक जन समाचार के लिए झाबुआ से मैं हरीश कुमार यादव।
मंदसौर जिले में वैक्सीनेशन महाअभियान चलाया जा रहा है। जिले का प्रशासनिक और स्वास्थ्य अमला आम लोगों को दूसरे डोज के लिए प्रेरित कर रहा है और ब्यौरा दे रहे हैं हमारे संवाददाता दीपक शर्मा।
मंदसौर में वैक्सीनेशन अभियान चलाया जा रहा है। जिले का प्रशासनिक और स्वास्थ्य अमला आम लोगों को दूसरे डोज के लिए प्रेरित कर रहा है। इसके साथ ही दूसरे डोज के लिए लोगों को समाज सेवी और सामाजिक संस्थाओं द्वारा भी जागरूक करने का कार्य किया जा रहा है। जिले में वैक्सीनेशन अभियान के अंतर्गत अब तक नौ लाख पचपन हजार चार सौ बयासी व्यक्तियों को प्रथम डोज लगाया जा चुका है, जबकि चार लाख सत्तानवे हजार सात सौ तीस व्यक्तियों को दूसरा डोज लगाया गया है। दूसरे डोज को पूर्ण करने और लोगों की सुविधा के अनुरूप जिला प्रशासन ने हर जगह वैक्सीन सेंटर तैयार किए हैं ताकि अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन के दोनों डोज लगाए जा सके। जिला प्रशासन का प्रयास है कि तय समय में जिले के लोगों को दोनों डोज लगाकर तीसरी लहर से रोका जा सके। कलेक्टर गौतम सिंह ने बताया कि।
हम जितने भी शिविर हमारे आयोजित होते हैं विभिन्न कारणों से, वहाँ लोगों को जागरूक करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा ऐसे तमाम स्थान जहाँ पब्लिक आती है, जहाँ भीड़ भाड़ होती है, वहाँ जागरूकता और वैक्सीनेशन कैंप हम आयोजित कर रहे हैं। विभिन्न जो संगठन हैं, व्यापारिक संगठन हैं और कार्यालय से संबंधित लोग हैं, शिक्षा से संबंधित लोग हैं, बच्चों के अभिभावक हैं और इवन जो ऑफिस के स्टाफ है, उनकी फैमिली के लोग हैं, उनके लिए भी हमने प्रयास शुरू कर दिया है कि वो हर आदमी सेकेंड डोज ले ले, ताकि हमने वैक्सीनेशन कैंप रखे हैं जो प्रमुख मंदिर हैं हमारे और वहाँ लोगों से हम इंसिस्ट कर रहे हैं। दरअसल हमारा स्टे, हमारी स्ट्रेटजी ये है कि हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि भाई अगर आप नहीं लगा रहे हो तो हो सकता है आपकी वजह से दूसरों को समस्या आ सकती है। तो ऐसे तमाम भीड़ भाड़, जैसे अभी मुझे बताया गया कि जो रजिस्ट्री वाला सब रजिस्ट्रार ऑफिस है वहाँ काफ़ी भीड़ भाड़ होती है, वहाँ भी हमने एक वैक्सीनेशन कैंप खोल दिया है। तो उन तमाम लोगों को, मंदिरों को, अन्य प्रतिष्ठानों को, जितने भी शिविर हमारे आयोजित होते हैं, जहाँ भी लोग एकत्रित हो रहे हैं, हर जगह हम वैक्सीनेशन कैंप आयोजित कर रहे हैं। हमने पंचायत के सारे प्रतिनिधियों को भी व्यक्तिगत चिट्ठी लिख के उनसे आग्रह किया है कि वो खुद बाहर निकलें और लोगों को जो है जागरूक करें। हम जितने भी शिविर हमारे आयोजित होते हैं विभिन्न कारणों से।
प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए मंदसौर से मैं दीपक शर्मा।
मध्य प्रदेश के कृषि प्रधान नरसिंहपुर जिले में कोरोना महामारी से सुरक्षा को लेकर वैक्सीनेशन का कार्य जोरों पर है। पेश है हमारे संवाददाता आशीष जैन की ये रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश के कृषि प्रधान नरसिंहपुर जिले में कोरोना महामारी से सुरक्षा को लेकर वैक्सीनेशन का कार्य किया जा रहा है। जिले में अभी तक करीब साढ़े बारह लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। इनमें से करीब आठ लाख लोगों को प्रथम डोज व करीब साढ़े चार लाख लोगों को द्वितीय डोज लगाई जा चुकी है। वैक्सीनेशन महाअभियान के दौरान दूसरी डोज के लिए पात्र व्यक्तियों को वैक्सीन लगाने पर जोर दिया जा रहा है, जिसके चलते नरसिंहपुर कलेक्टर रोहित सिंह ने निर्देश दिए हैं कि जो पात्र व्यक्ति वैक्सीन नहीं लगाएँगे उन्हें आगामी 24 नवंबर से राशन नहीं दिया जाएगा। साथ ही किसी भी शासकीय योजना का लाभ उन्हें नहीं मिल सकेगा। गौरतलब है कि आगामी 24 नवंबर को वैक्सीनेशन महाअभियान पुनः चलाया जाएगा। जिले में होटल, पेट्रोल पंप, रेस्टोरेंट, सिनेमाघर आदि में कार्यरत लोगों को भी वैक्सीन लगाने पर फोकस किया जा रहा है। नरसिंहपुर से प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए मैं आशीष जैन।
मंडला जिले में भी कोरोना प्रतिबंध हटा दिए गए हैं। हालाँकि कोरोना को लेकर सावधानियाँ अभी भी बरती जा रही हैं और टीकाकरण पर जोर दिया जा रहा है। पेश है संवाददाता शशांक चौबे की रिपोर्ट।
भले ही प्रदेश सरकार ने कोरोना प्रतिबंध हटा दिए पर बिना वैक्सीन कोविड 19 संक्रमण को रोका नहीं जा सकता। इसके लिए जल्द से जल्द कोरोना की दोनों डोज लगाने शासन प्रशासन प्रयासरत है। जिले में कुल लक्ष्य के तिरासी प्रतिशत लोगों को पहली व दूसरी खुराक दी जा चुकी है, जिसमें प्रथम डोज लक्ष्य के पचासी प्रतिशत व दूसरी डोज उनचास प्रतिशत लोगों को लगाई जा चुकी है। पर बड़ी आबादी को अब भी दूसरी डोज लगाई जाना बाकी है, जिसके लिए अब घर घर जाकर जो जहाँ उसे वहाँ खोजकर वैक्सीन लगाने का अभियान जिला स्तर पर शुरू किया जा चुका है। चाहे वह खेत में हो या फिर दूर दराज उबड़ खाबड़ रास्ता पहाड़ चढ़कर ही क्यों ना वैक्सीन लगाने जाना पड़े, हर तरह से वैक्सीन लगाने अब पूरा ज़ोर दिया जा रहा है। दिसंबर तक कोविड की दूसरी डोज भी ज़िले की आबादी कुल आबादी को लगाने का लक्ष्य है। ज़िले में स्वास्थ्य विभाग के टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर वाई के झारी द्वारा दिए गए आंकड़ों के मुताबिक ज़िले में कोविड वैक्सीनेशन का सिटीजन कवरेज का कुल लक्ष्य आठ लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ अड़तालीस है। पहले व दूसरे डोज छः लाख सतहत्तर हज़ार सत्तर लोगों को लगाई जा चुकी है, जो लक्ष्य का तिरासी प्रतिशत है। वैक्सीन की पहली डोज छः लाख नब्बे हज़ार तीन सौ दस लोगों को लगाई जा चुकी है, जो कुल लक्ष्य का पचासी प्रतिशत हो रहा है। दूसरी डोज तीन लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ चार लोगों को लगाई जा चुकी है, जो कि उनचास प्रतिशत है कुल लक्ष्य का। इस तरह प्रथम व द्वितीय डोज दस लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ चौदह लोगों को लगाई जा चुकी है। मात्र इक्यावन फ़ीसदी लोग ही दूसरी डोज लगाने के लिए बाकी हैं, जिन्हें भी जल्द से जल्द लगाने के लिए प्रयास तेज़ी से किए जा रहे हैं। मंडला से प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए मैं शशांक चौबे।
खरगोन ज़िले की पवित्र नगरी महेश्वर में कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर अट्ठाईसवां तीन दिवसीय निमाड़ उत्सव मनाया गया। पेश संवाददाता आशुतोष पुरोहित की रिपोर्ट।
खरगोन जिले की पवित्र नगरी महेश्वर में 28वें तीन दिवसीय निमाड़ उत्सव का रंगारंग शुभारंभ प्रदेश की संस्कृति और पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने सांसद गजेंद्र सिंह पटेल की मौजूदगी में दीप प्रज्वलन कर किया। कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर निमाड़ उत्सव के शुभारंभ के पहले मंत्री उषा ठाकुर ने मां नर्मदा की महाआरती कर दीपदान किया। कोरोना के चलते दो वर्ष बाद आयोजित हुए निमाड़ उत्सव को लेकर लोगों में काफी उत्साह देखा गया। संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर ने आकाशवाणी से चर्चा में कहा कि सरकार की प्राथमिकता है कि निमाड़ उत्सव में स्थानीयता को महत्व दिया जाए।
निमाड़ उत्सव के दौरान अवधि कला कला की जो कलाकार हैं मालिनी जी हमारे साथ मौजूद हैं। उनको निमाड़ उत्सव के दौरान देवी अहिल्या पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देवी अहिल्या पुरस्कार से आज निमाड़ उत्सव के दौरान आपको सम्मानित किया गया, कैसा महसूस कर रही हैं, क्या कहना चाहेंगे?
गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ और अपना सौभाग्य मान रही हूँ, क्योंकि सम्मान और पुरस्कार तो बहुत मिलते हैं। पहली बात तो जिनके नाम पर है, हम लोग उनको पूजते हैं देवी अहिल्या बाई। और मैं तो काशी से हूँ, एक तरह से काशी परंपरा से, तो हमारे यहाँ तो बाबा विश्वनाथ जी का धाम ही देवी अहिल्या बाई के हाथों से हुआ, तो हमारे यहाँ उनको हम देवी जैसा ही मानते हैं। उनकी धरती पे महेश्वर में ये सम्मान हो रहा है, वो भी माँ नर्मदा के किनारे, ये और भी बड़ा सौभाग्य मानती हूँ।
कोविड के चलते दो वर्ष बाद संपन्न हुए तीन दिवसीय निमाड़ उत्सव में जहाँ लोगों को अपनी संस्कृति का लुत्फ उठाने का अवसर मिला, वहीं कोविड के चलते घर में कैद राष्ट्रीय कलाकारों को वापस मंच मिलने का उत्साह भी कलाकारों में निमाड़ उत्सव के दौरान देखा गया। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए खरगोन से मैं आशुतोष पुरोहित।
हमारे इस अंक में फ़िलहाल इतना ही। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी नए विषय, नई गतिविधियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।